भै भै सबको होता है चाय वो पशू हो पक्षी हो या मनुश्य पास्तविक्ता में मनुश्य भै को अपने साथ लेके ही जन्मन लेता है तो इस भै से भै कैसा यदि भै बुरा भाव होता तो क्या इसे हम अपने साथ लेके जन्मन लेते हैं ऑब रस्त विक्ता में है हमें आगे बढ़ने के लिए अगड़रिक करता है अब देखिए जीवन जाने का भें आपसे सोयम की सुरक्शा करवाने का प्रयास करता है अप्मान का सदाचार की और बढ़ाता है किसी प्रियो को खो देने का उसके लिए कर्तव्य पालन करने को प्रेरत करता है किन्तु ये भै ये भै बुरा तब हो जाता है जब आप इसे अपनी उपर हावी हो जाने देते इसके लिए कुछ प्रयास नहीं कर पाते इसलिए यदि इस भै को उप्योग में लाना है आपको स्वयम इस भै के उपर हावी हो जाना होगा तो तोड़ दीजिए भै की सीमा है अपनी आत्मा को छोड़के किसी और के समख सर मत चुकाईए और स्मरन रखिये जब अंदककार से डरना छोड़ दोगे तभी दीपक बनकर प्रकाश दे पाओ राधे राधे करे दो अजमेरा लाधे कर दो दोड़ दो है